Hello everyone, H P N T की prelims की डेट अनाउंस हो चुकी है। पंद्रह मई दो हज़ार बाईस को आपका प्रीलिम्स का एग्जाम है। H P A S की नोटिफिकेशन भी आने वाली है, एच पी अलाइड की नोटिफिकेशन भी आने वाली है। तो दोस्तों, जब भी एग्जाम आते हैं ना, वो हमारे लिए दो चीज़ें लेकर आते हैं। पहली चीज़ है अपॉर्चुनिटी और दूसरी चीज़ होती है प्रेशर, और ये दोनों आपस में रिलेटेड हैं। जो बच्चा प्रेशर को अच्छे से हैंडल कर लेता है वो उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लेता है, और जो बच्चा उस प्रेशर को अपने ऊपर हावी होने देता है, ओवर प्रेशर हो जाता है, वो बच्चा उस अपॉर्चुनिटी को मिस कर देता है। तो यहाँ पर जब आप एग्जाम की बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं, जब आप फुल मोड ऑफ प्रिपरेशन में हैं, तो ऐसे टाइम पर एंजाइटी होना, प्रेशर आना, फ्रस्ट्रेशन होना, डीमोटिवेशन होना, लो फील करना बहुत ज़्यादा नॉर्मल है। हर बच्चे को किसी ना किसी मोमेंट पर प्रिपरेशन में ऐसा लगता है कि अब चीज़ें ख़राब हो रही हैं, इनका कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि चार मेजर कारण क्या हैं जिनकी वजह से हम प्रेशर फील करते हैं, और फिर मैं आपको उनके सॉल्यूशन बताऊंगा। तो देखिए, सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट कारण जिसकी वजह से हमें लो मोटिवेशन आती है, फ्रस्ट्रेशन होती है, वो है low score in the mock test. दूसरा कारण क्या है कि हम पीयर प्रेशर फील करते हैं।
हेलो।
हेलो।
हाँ निशांत, कैसा है तू?
मैं ठीक हूँ, तू सुना।
मैं भी सही हूँ। और पढ़ाई कैसे चल रही है? सिलेबस कितना कवर हो गया तेरा?
सिलेबस लगभग अ, सारा सिलेबस कवर हो ही गया है, रिवीजन बची है मेरी।
अच्छा, और मॉक वगैरह दे रहा है?
हाँ, मॉक दिए हैं मैंने काफी, मार्क्स भी ठीक आ रहे हैं, around seventy seventy five marks आ जाते हैं।
Seventy seventy five? यार मेरा तो पचास क्रॉस करना ही मुश्किल हो रहा है। तो पढ़ कितना घंटे रहा है?
अरे अब पढ़ना तो पड़ेगा ना, कम से कम आठ दस घंटे तो डेली पढ़ना पड़ेगा, ये तो सब जानते हैं।
आठ दस घंटे। चल ठीक, तू पढ़ ले। Okay, bye bye.
चलो ठीक है, बाय।
बाय।
तीसरा कारण क्या है कि हम कैलेंडर प्रेशर फील करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चौथा कारण क्या है कि हम negative chain of thoughts create करते हैं।
दोस्तों इन सबके सॉल्यूशन हैं। अगर मैं बात करूं कि मॉक टेस्ट में लो स्कोर आ रहा है, no doubt it is a sense of pressure, लेकिन आप इसको एक सोर्स ऑफ मैसेज भी मान सकते हैं कि जो आपके मॉक टेस्ट में लो स्कोर है वो आपको इंडिकेट कर रहे हैं कि आपकी अभी प्रिपरेशन ढंग से नहीं हुई है, अच्छे तरीके से नहीं हुई है, आपको अभी और मेहनत करनी है। क्या पता कि आपका जो लो स्कोर है वो सिली मिस्टेक्स की वजह से आया हो, क्या पता आपने ओवर अटेम्प्ट कर दिए हो, क्या पता आप प्रिपेयर्ड ही नहीं थे, मॉक टेस्ट ऐसे देने पहुंच गए। तो वो जो एनालिसिस आप करोगे मॉक टेस्ट देने के बाद वो आपको इंडिकेट करेगी कि आपकी गलतियां क्या हैं, आपकी वीकनेसेस क्या हैं, और फिर आप उन पे काम करोगे। तो मॉक टेस्ट आपको इंडिकेशन देख रहे दे रहे हैं कि भाई तू अभी एग्जाम के लिए प्रिपेयर नहीं है, तुझे अभी और मेहनत करनी है, तुझे इन इन एरियाज में मेहनत करनी है। तो वो प्रेशर नहीं है, वो एक इंडिकेशन है, ठीक है। अगर आप प्रेशर फील कर रहे हैं पीयर ग्रुप की वजह से कि मेरा दोस्त तो बहुत पढ़ रहा है, वो तो मॉक टेस्ट में पिचासी पिचासी नंबर लेकर आ रहा है और उसका तो सिलेबस ही कंप्लीट हो गया, तो दोस्तों अगेन इस चीज में बोलूंगा कि प्रेशर ना लीजिए, कंपैरिजन करना छोड़ दीजिए और प्लीज अवॉइड ट्राई अवॉइड और try talking to the negative people. उनसे बात नहीं करनी है। नेगेटिव पीपल आपको और नेगेटिव बना देंगे। क्या पता जिस बच्चे से आपने बात करी उसके सर्कमस्टांसेस डिफरेंट हो, वो पिछले डेढ़ साल से प्रिपरेशन कर रहा हो, उसका लेवल अच्छा हो, या फिर वो आपको झूठ बोल रहा हो। तो आपको कंपैरिजन नहीं करना है, इमिटेट नहीं करना है। आपको देखना है कि आपकी सिचुएशन क्या है, आपका लेवल क्या है, आपकी कंसंट्रेशन क्या है। क्या पता आप तीन घंटे में उसके दस घंटे बराबर पढ़ रहे हो। इससे प्रेशर नहीं लेना है, इससे सिर्फ आपको ये देखना है कि मैं किस तरीके से अपने आप को और बेस्ट प्रिपेयर कर सकता हूं। तीसरी चीज, कैलेंडर प्रेशर। दोस्तों नो डाउट कैलेंडर में दिन काटते टाइम हमें लगता है कि यार इतने कम दिन बचे हैं, अभी तो बहुत सिलेबस बाकी है। तो यहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है कि जब आप आगे वाले दिनों के बारे में सोच रहे हो तो पीछे वाले दिनों में जो आपने अचीवमेंट्स करी हैं उनके बारे में भी सोचिए। आपने कुछ कंपोनेंट्स ऑलरेडी कवर कर लिए हैं तो वो भी तो आपकी एक उपलब्धि है, वो भी तो आपकी एक अचीवमेंट है। आप नेगेटिव सोच के आगे अगर एक विशियस साइकिल क्रिएट कर रहे हो तो पीछे वाला सोच के वर्चुअस साइकिल भी क्रिएट करो। आप ये सोचो कि आपने पिछले वाला टाइम यूटिलाइज किया है, जो आगे साठ दिन इनके बारे में जो आपने सोचा है उसको करो और इसको भी यूटिलाइज करो, तभी आप पेपर में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। Last but not the least, अगर आपके दिमाग में नेगेटिव चेन ऑफ थॉट्स आती हैं दोस्तों रोकिए उनको, वो आपको कहीं और लेके नहीं जाने वाली, सिर्फ और सिर्फ नाश करने वाली हैं। सिलेक्शन नहीं होती नेगेटिव चेन ऑफ थॉट्स वालों की। वो बच्चे जो सिर्फ एंड रिजल्ट के बारे में सोचते हैं, यार एग्जाम वाले दिन क्या होगा, यार क्या हिस्ट्री के बहुत क्वेश्चन आएंगे, हिस्ट्री हिमाचल इनका क्या होने वाला है, अगर पेपर में पीवाईक्यू रिपीट ना हुए तो, अगर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक सर ने बताए वो ना आए तो मेरा क्या होगा। अगर आप ऐसी थॉट्स रख के पूरे दिन सोचे जा रहे हैं दोस्तों अवॉइड it, अभी से स्टॉप कर दीजिए उसको, क्योंकि नेगेटिव चेन ऑफ थॉट्स हमारी प्रिपरेशन को सबसे ज्यादा अफेक्ट करती हैं। आप नेगेटिव सोच रहे हैं, होता है, बिल्कुल होता है, उसको जल्दी ही उसको कहते हैं ना, उसको रूट से ही काट दीजिए, स्टार्टिंग में ही काट दीजिए। और अगर आप नेगेटिव सोच रहे हो, थोड़ा पॉजिटिव भी सोचिए कि प्रेसिडेंट का टॉपिक पढ़ा है, क्या पता इसी से क्वेश्चन आ जाए, तो ये भी सोचिए। डे ड्रीमिंग भी मत करिए और एक्स्ट्रा थिंकिंग भी मत करिए, दोनों ही चीजें हमारे लिए घातक हैं। दोस्तों अगर आप इस प्रेशर को अच्छे से हैंडल कर लेंगे ना, I am pretty sure कि आप अपनी सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा चांसेस को इंक्रीज कर लेंगे। ये जो प्रेशर है ना, ये हम पे हावी होने की कोशिश करता है, लेकिन अगर हम तैयार है ना तो हम इसको अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे। तो प्लीज़ अच्छे से प्रिपेयर करिए, डीमोटिवेटेड नहीं होना है। अगर कोई भी इशू आ रहा है, कोई भी दिक्कत आ रही है, मुझसे बात करिए। Eight one four six two zero seven two four one हमारा नंबर है। कभी भी मेल ड्रॉप करिए hello at the rate edutap dot co dot in पर, and we are with you. तो अपनी प्रिपरेशन ढंग से करनी है। Best of luck for the exams. जय हिंद, जय भारत।